Hello greetings to all of you, welcome to Him Rakshak. तो स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। देखिए, आज HPPSC ने HRTC conductor का सिलेबस बताया है। उस सिलेबस को देखकर मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट, हमारे 90% स्टूडेंट मेरे को मैसेज कर रहे हैं, जो सिलेबस बताया उसमें पता नहीं चल रहा है कि ये पेपर वन का सिलेबस है या फिर पेपर टू का सिलेबस है। हमें बताएं कि पेपर वन होगा या पेपर टू भी होगा। उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो है। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी कन्फ्यूज़न जो है वो इस वीडियो को देखकर दूर हो जाएगी। देखिए, इस प्रकार से सिलेबस उन्होंने बताया है कि syllabus for the conductor class three on contract basis in HRTC under the department department of transport HP. अब HPPSC ने बोला है कि हम लेंगे आपके क्लास थ्री के जितने भी हमारे एग्ज़ाम हैं वो हम पेपर वन और पेपर टू के रूप में लेंगे, यही बताया है इन्होंने। बट सिलेबस की बात की जाए तो सिलेबस यहाँ पर कहाँ लिखा है कि ये पेपर टू का सिलेबस है? यहाँ पर कहाँ पर लिखा है ये पेपर टू का सिलेबस है या पेपर वन का सिलेबस है? हाँ जी, कन्फ्यूज़न तो बनती है ना फिर आपकी, ठीक हो अपनी जगह आप। अब देखिए, अगर मैं आज से कम से कम तीन चार महीने पहले की बात करूं तो HPPSC ने बताया था कि आपके पेपर वन में, पेपर वन में आएंगे आपके जो चार पार्ट हैं जो पहले दर्शाए गए हैं, जैसे knowledge of Hindi, knowledge of English, GK of HP, फिर वहाँ पर था नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स, ठीक है। बीस नंबर की आपकी वहाँ पर वो आ रही थी, हिंदी आ रही थी, बीस नंबर की इंग्लिश आ रही थी और तीस नंबर की आपकी HPGK और तीस नंबर के ही आपके हिमाचल सॉरी नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स आ रहे थे। यही था सिलेबस पेपर वन का। अब देखो, यदि डिपार्टमेंट जो सॉरी हमारा कमीशन है HPPSC, अगर उन्होंने हिंदी, इंग्लिश, जीके और ये वाला चौथा पार्ट, पहले चार पार्ट पेपर वन में पूछ रहे हैं ना, तो पेपर टू में ये पूछने की क्या ज़रूरत है मेरे को बताओ। मैंने आपको बोला था और HPPSC ने ही आपको बोला था कि आपका होगा subject aptitude test. Subject aptitude test means आपको डिपार्टमेंट के लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपके जो होगा डिपार्टमेंट के क्वेश्चन आएंगे, HRTC कब स्थापित हुई थी, या फिर और भी बहुत से क्वेश्चन होते हैं कि HRTC बस ने कुरियर सेवा कब चालू करी थी, कब शुरू करी थी। अब जो लास्ट के पार्ट है ना, ये ये एक्स्ट्रा है दो पार्ट, फिफ्थ और सिक्स्थ, ये एक्स्ट्रा प्लस ये सारे के सारे सेट में आते हैं। मीन्स HRTC के सब्जेक्ट के क्वेश्चन है ये सारे के सारे। अब कन्फ्यूज़न आप इस प्रकार से दूर कीजिए अपनी कि देखिए आप ना, आप यहाँ पर फोकस रखो, पहले चार में, पहले चार में आप फोकस रखो, क्योंकि आपको कोई घाटा नहीं होने वाला है जो आपको मैं बता रहा हूँ इसमें, ठीक है। आपको क्या करना है, पहले चार में आप पेपर वन दे दो और पेपर टू के लिए, यदि पेपर वन में आपने ये पढ़ा है ना तो पेपर टू के लिए पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। बाई चांस आ भी जाए क्वेश्चन तो कोई चक्कर नहीं है, बट यहाँ पर मेरे अनुसार जितना भी हमारा, हमारी टीम की नॉलेज है उसके अनुसार आपको ये सिलेबस आने वाला है पेपर टू के लिए। अब मेरी तरफ से ये एडवाइस रहेगी, Him Rakshak टीम की तरफ से आपको एडवाइस रहेगी, आपको क्या करना है, पेपर वन के लिए आपको पहले चार पर फोकस रखना है, ठीक है। सभी को पता है हिंदी पढ़नी होगी, इंग्लिश पढ़नी होगी, फिर आपका एच पी जी के पढ़ना होगा, फिर आपका नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स पढ़ने होंगे, ठीक है। या फिर वहाँ पर आपको अफेयर्स की जगह आपको वहाँ पर करंट अफेयर के क्वेश्चन भी आएंगे, और पेपर वन में भी मैं बोल रहा हूँ करंट अफेयर के भी आएंगे और आपको हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी सबके क्वेश्चन आएंगे पेपर वन में, यदि पेपर दो हुए तो, समझ गए। और जो आपका पेपर टू होगा, पेपर टू होगा उसमें आप ये लास्ट के छः सेक्शनों में फोकस रखना, ठीक है। मेरे अनुसार ये है आपका पेपर टू का सिलेबस और ये है आपका पहले चार पेपर वन का सिलेबस। अब हुई कन्फ्यूज़न दूर का नहीं, ठीक है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है अगर आपको। देखिए पेपर टू में मैंने आपको बोला आपको यहाँ पर फोकस रखना है, यहाँ पर, यहाँ पर फोकस रखना है सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट में, ठीक है। बाई चांस इसमें से वो क्वेश्चन उठा भी लेंगे तो कोई चक्कर नहीं है यार, आपने पेपर वन को क्लियर किया ही है। अगर पेपर टू में भी क्वेश्चन आ जाएंगे तो आप देख ही लोगे फिर, क्योंकि पेपर टू को क्लियर, पेपर वन को क्लियर करना भी आसान बात नहीं है। यदि आपने क्लियर कर रखा है तो आपकी पहले चार की, पहले चार पॉइंट की तैयारी तो है ही है फिर।
समझ गए? जो मेरी समझ में आता था वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि अगर डिपार्टमेंट चाहता, मीन्स HPPSC board हमारा चाहता, तो वहाँ पर ये पेपर वन को इस प्रकार से लिखता कि पेपर वन के लिए ये है और पेपर टू के लिए ये है। क्योंकि अगर मेरे ख्याल से अगर हमारा HPPSC ये आपका पहले चार का नॉलेज पेपर वन में चेक कर रहा है ना, तो पेपर टू में ये क्वेश्चंस नहीं आएंगे आपको, क्योंकि बार बार एक ही क्वेश्चन को पूछने को क्या पड़ी है उनको, ठीक है। क्यों जो आपका HPPSC है उन्होंने बोल ही रखा है कि हमारा सेट का होगा second paper subject aptitude test का, वो उन्होंने बता दिया कि क्या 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 आएंगे। अब हो गई कन्फ्यूज़न आपको दूर। उम्मीद करता हूँ आपको ये Video अच्छी लगी होगी और आपकी कन्फ्यूज़न दूर ज़रूर हुई होगी। आपको जब आपका पेपर टू की बारी आएगी तो आपके ये वाला सेक्शन, क्योंकि यहाँ के क्वेश्चन ना आपको मिलते नहीं हैं, नेट में भी नहीं मिलते या फिर कहीं और से नहीं मिलते हैं, आपको पूरा का पूरा ज्ञान Him Rakshak प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पर मिलेगा सेट का सिलेबस पूरा का पूरा, जो भी क्वेश्चन बनते हैं अलग अलग सोर्स से, इंटरनेट सोर्स के आपके लिए सारा का सारा खोज करके हम लाएंगे और आपको वही वीडियोस देखनी है और पेपर टू भी आप झट से क्लियर कर पाओगे। समझ गए? यूट्यूब के अलावा हम तीन सोशल मीडिया हैंडल्स पर और भी हैं। आपको व्हाट्सएप पर मिलती है पीडीएफ, इसलिए व्हाट्सएप पर आना है। यहाँ पर मिलती है अच्छी पोस्ट के साथ जानकारियाँ, इसलिए इंस्टाग्राम पर आना है। यहाँ पर मिलते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट क्विज़, जो कि अदर चैनल्स आपको पेड प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, इसलिए हमें टेलीग्राम पर हमें फॉलो करना है, ठीक है। तो thanks for watching. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब अभी के अभी कर दो, क्योंकि आप बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हो अनसब्सक्राइब या फिर बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हो Video। तो अगर आपको Video नॉलेजेबल लगी, अच्छी लगी, तो Video को लाइक करें, सब्सक्राइब करो चैनल को और Video को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करो। और क्योंकि कन्फ्यूज़न हुई है, मैसेज तो ही मेरे को आए हैं, क्योंकि मेरे को भी कैसे पता चलना था, क्योंकि हमें और भी काम होते हैं, ड्यूटी भी करनी पड़ती है। आपके मैसेजेस से हमें पता चला है। तो कमेंट करें कि Video कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video के साथ, तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।